दोस्तो क्या हो जब किसी फोन को एक या दो चार्जर से नहीं बलकि 100 चार्जर से कनेक्ट करके चार्ज किया जाए आप सोच रहे होंगे, ऐसे स्थिति में फोन ब्लास हो जाएगा दोस्तों यह experiment काफी खतरनाक हो सकता है तो इसलिए इसे घर में ना करें आपको बता दे किया experiment famous यूट्यूबर टेकर रेक्स ने किया सबसे पहले इधों ने 100 चार्जर के सभी केबल को बीच से काट दिया और positive wire और negative wire को अलग-अलग कर दो अलग-अलग terminal बनाया उसके बाद एक चार्जर से दोनों टर्मिनल को ध्यान पुर्वक कनेक कर दिया experiment के लिए iPhone 6S का इस्तिमाद क्या गया जिसका बैक्टरी पुरी तरह से खत्म था उसने अपने experiment में एक फोन को साधरन चार्जर से चार्ज किया जैसे ही उसने दोनों को प्लग किया कुछ सेकेंड में ही साधरन चार्जर वाले फोन को वन होने में काफी वक्त लगा दोस्तों इस experiment ने दुनिया को काफी हरान कर दिया आपकी इस experiment पर क्या राय है आप हमें कमेंट करके जरूर बताए वीडियो अच्छी लगी हूँ तो वीडियो को लाइक और शेर करें अगर यह वीडियो आप हमारी फेस्बुक पेस पर देखें तो हमारे फेस्बुक पेस को फॉलो करें अगर यह वीडियो आप हमारी यूट्यूब चानल पर देख रहे हैं तो हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद